ओलो स्टोबेंट्स आज ہम लोग बात करते हैं जनरल मल्टी डामस्टर ले की तो देखे सिंगेंचरी डामस्टर करते हैं। सनस्य क्या डामस्टर में आपको। विदियो लेक्चर में पर बसज है। पहले उस पे नुमेरिकल कर लेते हैं उसके आज कि हम लोग आज का टॉपिक शुरू करते हैं जन्रल मुल्टी डाफिशनले तो देखिए रो मेजर या कॉलम मेजर और क्या होता है उसमें एड्रेस कैसे निकालते हैं किसी इंडिविजियल एलिमेंट का यह सारी चीजे लास् इस चंसिजर दर 25 इंटो 4 मैट्रिक्स एरे ठीक है सब्सक्राइब बेस इस इस तो दिमेंशनल एरे जूजिए रो मेजर और तें देखिए अड्रेस अफ देखिए ट्वेल कामा थर्ट एलिमेंट विल बी इसमें क्या कह रहा है कि मालीजीय हमारे बेस्ट आपिए पिए प आरे पास कोई एक एरे है लेट एकस इजन एरे आफ ट्वेंटी फाइव रो इंटो फोर कॉलम पहली चीज़ दूसरी चीज़ वर्ड्स पर बेवुरी डबलू इस गोल डू कितना दिया हुआ है पूर यानि फोर वर्ड्स पर मेंमोरी सेल ठीक बेस एड्रेस कितना दिया है बेस एड्रेस दिया है बेस एड्रेस चाहरी है स्थूंडियर पहरे अभी क्या कह रहा है की अंड थे एलिमेंट sοιने रो मेंजर ओडर नीषर स्थो है वो programming language भी डिपेंड करता है तो programming language ने elements को जो store किया हुआ है वो row major order में row major order में ठीक अब हमें क्या करना है हमें करना है find the address of address of x 12,3 इस element का हमको address find out करना है सारा data जो दिया हुआ है इसकी help से अब इसमें क्या करेंगे हम सबसे पहले कि जो formula हमने last video lecture में आपको बना बताया था उससे आपसे यहाँ पर हम location निकालेंगे उस element की तो हम ऐसे लिख सकते हैं LOC यह किन रैक यह लोचे थारी लोचे लोचे लोचीप इसे लोचे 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 4 into 4 12 minus 1 plus 3 minus 1 ये हो गया आपका 200 plus 4 ये हो गया 4 into 11 plus 2 ये आगया आपका 200 plus 4 into 44 और तो 46 ये आगया आपका यानि 200 plus 4 चक 24 के 4 चक 16 और दो 18 इसको add कर देंगे तो ये आजाएगा आपका 384 इस इस दा एड्रेस और इस दा मेमोरी लोकेशन पर इस एलिमेंट अगर ये रो मेजर ओडर है तो हमने ये फॉर्मना लगाया है अगर कॉलम मेजर ओडर होता तो हम कॉलम मेजर वाला फॉर्मना लगाया है तो इस तरह से किसी भी इंडिविज्विज्व एलिमेंट का हम मेमोरी लोकेशन या एड्रेस निकाल सकते हैं इसमें एक चीज आपको ध्यार देखने वाली है कि मल्टी डामेशन डारेस क्लियरली इस्टेट डिफरेंस ब्रेंस ब्रेंस ब्रेंट फिजिकल व्यूज और फिजिकल व्यूज और डेटा क्या है ठीक सो दिस वाल अबाउट दिस एक्साप्पिल अब अब हम लोग शुरू करते हैं आज का जो टॉपिक है जन्रल मल्टी डामेशनल एड़े जन्रल मल्टी डामेशनल एड़ेज इसमें क्या होता है कि जन्रल मल्टी डामेशनल एड़ेज और अनलोग शी more specifically an n-dimensional array is a collection of m1, m2 upto mn data elements in which each element is specified by a list of n integers such as k1, k2 upto kn called subscripts with the property that k1 will be in between 1 to m1 then k2 will be 1 to m2 and kn will be in between 1 to mn the elements of b with subscripts k1, k2, kn will be denoted by like this or this, ठीक है तो कोई भी general dimensional अगर आप n dimensional array यह आप बात करेंगे तो माल लिजी हमने करा कोई n dimensional array है हमारा ठीक है n dimensional array है ठीक है तो इसमें क्या होगा कि माल लिजीए कोई n dimensional array है जिसका नाम है b ठीक, तो यह क्या होगा कि it will be a collection of m1, m2, m3 up to mn elements इतने elements का यह collection होगा और हर element को हम represent करेंगे by a list of n integer k1, k2, k3 up to kn से ठीक है they are called subscripts और with the property that इसमें क्या होता है कि k1 की जो value होगी वो 1 से शुरू होके और m1 के बीच में होगी similarly k2 की जो value होगी वो 1 से शुरू होके m2 के बीच में होगी ऐसे ही kn की जो value होगी वो 1 से शुरू होके mn के बीच में होगी clear so the element of b with subscripts k1, k2, kn will be donated by तो अब b जो है उसको आप इस तरह बेंडेनोट कर सकते हैं b k1, k2, k3, kn ऐसे भी कर सकते हैं या आप इस तरह भी कर सकते हैं b k1, k2, k3 up to k1 यह हो गया आपका representation of n dimensional array इसमें क्या होता है कि the array will be stored in memory in a sequence of memory locations specifically the programming language will store the array b either in row major order or in column major order by row major order we mean that the elements are listed so that the subscripts vary like an automobile odometer that is so that the last subscript varies first the next to last subscript varies second and so on और column major में क्या होता है कि the elements are listed so that the first subscript varies first most rapidly the second subscript second and so on row major में क्या होता है कि जो last वाला है वो सबसे rapidly move करता है और column major में क्या होता है जो first वाला होता है वो सबसे rapidly move करता है ठीक है अब इसी concept को या अगर आप address निकालना चाहें तो एक example से आप समझ सकते हैं माली जाम ने खा कि माली जे बी क्या है बी एक three dimensional array है इफ बी इस ए three dimensional array है मतलब two into four into three ये array है देन बी कंटेंस तो भाई two four three यानि total elements इसमें कितने हो जाएंगे टोटल elements के अंदर हो जाएंगे दो इंटो four into three दो चौक आठ या चौविस चौविस elements हो जाएंगे इस ट्वंटी-फॉर elements आप बी आर ठीक है रिप्रेजेंटेड इने pictorial वे ठीक है अब ये जो 24 elements है भी के इसको अगर आप pictorial करेंगे तो आपको इस तरह रिप्रेजेंट करना होगा माली सब्सक्राइब ने का कि से ये तो हो गया हमारा पेज वन ठीक है फिर माल लीजे ये हो गया पेज टू और फिर माल लीजे ये हो गया हमारा पेज थ्री ठीक है तो ये हमने इसको माल लीजे इसको हम लिखा पेज वन ये हो गया पेज टू ये हो गया पेज थ्री अब वन में क्या होगा कि ये जो एलिमेंट होगा ये होगा आपका भी वन कॉमा वन कॉमा वन फिर ये होगा भी वन कॉमा टू कॉमा वन फिर ऐसे ही लास्ट एलिमेंट होगा भी 1,4,1 इस तरह होगा और second row जब आप लिखेंगे तो यह हो जाएगा B 2,1,1 फिर B 2,2,1 और ऐसे ही last हो जाएगा B 2,4,1 ठीक इसी तरह से क्या होगा कि यहाँ पे भी आप entry कर सकते हैं अब इसमें जो movement होगा पहला element होगा यह उसके elements का movement किस तरह से होगा first यह फिर इस पे जाएगा फिर यहाँ से इस पे फिर इस पे जाएगा फिर यहाँ से इस पे ऐसे यहाँ से यहाँ पहुचेगा और यह वाला element फिर इस page के पहले element को यानि यह शो करेगा इसके पहले element को यहाँ पर फिर यहाँ पर उसी order में चलेंगे इस तरह से आप पेलूज लिख लीजेगा यहाँ पर फिर यहाँ पर जो element आएगा यह इसके पहले element को शो करेगा क्लियर उस तरह से आप इसका pictorial representation कर सकते आप जैसे हमने कहा कि abree के दीन subscribe behavior कीजह हमने आप मों समझाने की लिख दिया सई आई जे की एसे ऐसने तो आप इसको इससलिजर सकते है कि B जो तीन subscribe है इसमेस पहले subscribe यह शो कर रहा है मालीजेग हो गया दूसरा सब्सक्रिप्ट यह शो कर रहा है, कॉलम हो गया, और तीसरा सब्सक्रिप्ट शो कर रहा है, पेज हो गया, या टेबल कह लिए, कुछ भी कह लिए, पेज हो गया, ठीक, तो अब जैसे मालीज हमने कहा, for example, कोई element अपने कहा, suppose कीजे, बी, और हमने लिखा किसाब, टू, ट्री, और टू, अब यह कौन सा element है, यह element हो गया, देखिए, सबसे पहले आप आईए, यहाँ पेज है, तो पेज कौन सा हुआ, दूसरा पेज, यानि इस पेज पर आईए, यह दिस वर, तीसरा कॉलम, और दूसरी रो, तो पेज नमबर टू पे, दूसरी रो में, यह पहली रो है, यह दूसरी रो है, और यह माल लिजए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौता कॉलम है, तो दूसरी रो के, तीसरे कॉलम में, तो यह element हो गया आप, इस तरह से general multi-dimensional array को, आप represent कर सकते हैं, इसी को आप column major में, और row major म को भी आप निकाल सकते हैं, उस पे formula establish किया सकता है, ठीक है, तो अभी आप इसका जो primary concept है, multi-dimensional array का, वो आप समझे लिजए, next video lecture में, आपको इसका row major order में, और column major order में, कैसे formula establish करते हैं, उसके बारे में, detail में बताएंगे, तो आई होग कि आपको यह concept clear हो गया होगा, अगर क confusion है, तो comment line में comment करके पूछिए, और अगर video content पसंद आ रहा है, तो video को share कीजे, like कीजे, channel को subscribe कीजे, और notification bell को on कर दीजे, ताकि next video की information आपको time से बिल सके, thank you.